हेलो गाइस, आज जो हमारा टॉपिक है वो है Encapsulation. हम Encapsulation को समझेंगे कि हम इसको Object Oriented Programming में कैसे यूज कर पाएंगे। देखिए Encapsulation का मतलब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। मतलब आपको कोई चीज प्राइवेट बनाना, मान लो आपको कोई भी चीज का पूरा एक्सेस नहीं देना किसी को, उसी को हम क्या कहते हैं, Encapsulation कहते हैं। अब देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको डेफिनेशन बताऊंगा। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, an object variable should not always be directly accessible. मतलब आप अपने वेरिएबल को डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर सकते किसके अंदर, Encapsulation के अंदर। The method can ensure the correct values are set. If an incorrect value is set the method can return an error. अगर आपने कोई मेथड बनाया और उसके अंदर कोई गलत वैल्यू सेट कर दी तो वो आपको क्या रिटर्न कर देगा, एरर रिटर्न कर देगा। मतलब Encapsulation का मतलब ये हुआ कि आप अपने वेरिएबल और मेथड को क्या करना चाहते हैं, प्राइवेट बनाना चाहते हैं। तो प्राइवेट बनाने का मतलब है आप उसको ऑब्जेक्ट के थ्रू यूज ही नहीं कर सकते, आप उसको अंदर ही अंदर function में यूज कर सकते हैं। मतलब आप क्लास बना के किसी भी function के अंदर अंदर ही अंदर यूज कर सकते हैं, मगर डायरेक्ट आप ऑब्जेक्ट बना के उसको यूज नहीं कर सकते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, Encapsulation कहते हैं। देखिए Encapsulation एक तरह से मैं प्राइवेट कह सकता हूँ कि आप कोई चीज प्राइवेट, जस्ट एग्जाम्पल के लिए मान लो आपको माउस, माउस आपने देखा ही होगा, माउस आप चलाते हैं, माउस के थ्रू आप कर्सर को पॉइंटर करके कहीं पे जाते हैं। अब अंदर की आप उसमें प्रोसेस क्या लगा हुआ है, उसके अंदर क्या प्रोसेस है कि वो उसको ड्रैग करता है जो भी है, तो वो एक तरह से क्या हो गया, आपके लिए प्राइवेट हो गया। आप उसको खोलेंगे तो देखेंगे वो तब पता चलेगा, मगर ऐसे ही देखा जाए तो बस आपका काम क्या है, माउस के थ्रू कर्सर को चलाना। तो ये एक तरह से एक Encapsulation का एग्जाम्पल हुआ। मतलब आप सामने वाले को बस बता रहे हैं कि आप ये function यूज करो, अंदर की डेफिनेशन क्या है वो आपको पता नहीं चलनी चाहिए। तो Encapsulation मतलब प्राइवेट। तो Encapsulation हम जो डिफाइन करेंगे वो कैसे डिफाइन करेंगे, मैं आपको पूरा का पूरा प्रैक्टिकली बताऊंगा और इसको हम प्रैक्टिकली ही समझेंगे और इसको OOPS के कॉन्सेप्ट के थ्रू हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। देखिए अब मैं Encapsulation के लिए मैं आपके सामने कोडिंग का पार्ट स्टार्ट करता हूं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि Encapsulation कैसे डिफाइन होता है। देखिए एक फाइल बनाई है मैंने encapsulation dot py। अब देखिए Encapsulation के लिए हम क्या करते हैं, एक क्लास बनाते हैं। मैंने एक क्लास बना दी, क्लास मैंने बनाई स्टूडेंट नाम से। देखिए अब मैं आपको बताता हूं कि प्राइवेट कैसे बनता है वेरिएबल। पहले मैं वेरिएबल प्राइवेट बना के दिखाऊंगा, फिर मैं function प्राइवेट बना के दिखाऊंगा, फिर मैं उसको कॉल करके दिखाऊंगा बाहर कॉल होता है कि नहीं होता। अगर कॉल नहीं होता है तो आप उसको कैसे कॉल कर पाएंगे वो हम देखेंगे। देखिए यहाँ पे हम कोई भी वेरिएबल बनाते हैं। वेरिएबल बनाने का मतलब अगर एक वेरिएबल बनाया मैंने underscore underscore name equal to, मैंने यहाँ पे इसके अंदर वैल्यू सेट कर दी हेलो, या नेम में मैंने हेलो की जगह लिख दिया रवि, रवि ले लिया, एक वेरिएबल लिया अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम और उसमें कौन सी वैल्यू सेट कर दी रवि। अब देखिए ये एक वेरिएबल है, ये एक प्राइवेट वेरिएबल है। प्राइवेट वेरिएबल किससे बनता है, यहाँ पे इंडिकेट कर देता हूं मैं अंडरस्कोर अंडरस्कोर से। यही आपका क्या है, Encapsulation का तरीका है कि आप Encapsulation के थ्रू वेरिएबल अगर बनाना चाहते हो तो कैसे बनाएंगे। तो अंडरस्कोर अंडरस्कोर नेम बनाया और मैंने इक्वल टू क्या लिखा रवि। अब देखिए इसका मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, इसका मैं क्या बना देता हूँ, यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना देता हूँ। तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए ओबीजे।
equal to student और यहाँ पे राउंड ब्रैकेट ले लिया। अब मैं आपसे कहता हूँ नेम वेरिएबल को यूज करके दिखाओ आप मुझे, तो आप इसको यूज नहीं कर सकते। देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ obj dot underscore underscore name, यहाँ पे मैं इसको प्रिंट कर देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पे इसको क्या कर दूंगा, प्रिंट कर दूंगा। और जब आप इसको यूज करने जाएंगे तो ये यूज नहीं होगा क्योंकि वो क्या है, प्राइवेट है। तो प्राइवेट वेरिएबल डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के थ्रू यूज नहीं हो सकता। देखिए मैं इसको यहाँ पे प्रिंट करके दिखाता हूँ। देखिए आपके सामने क्या हो गई है, एरर आ गई है। एरर इसलिए आई है कि जो आप एट्रीब्यूट यूज किया ऑब्जेक्ट के थ्रू वो डायरेक्ट यूज हो ही नहीं सकता। अगर देखो मैं अगर मैं एक इसको सिंपल एक नेम नाम का वेरिएबल ले लेता और आप इसको डायरेक्ट यूज करते तो आपका वेरिएबल क्या हो जाता, डायरेक्ट यूज हो जाता। देखिए रवि आपके सामने प्रिंट हो गया। तो Encapsulation के लॉजिक में आप उस वेरिएबल को डायरेक्ट बाहर यूज नहीं कर सकते जो आपने प्राइवेट बनाया है। अब आप इसको यूज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बना दीजिए। कंस्ट्रक्टर बनाने के लिए हम क्या करते हैं, def underscore underscore init, फिर अंडरस्कोर और यहाँ पे हम राउंड ब्रैकेट में सेल्फ लिख देते हैं। सेल्फ खुद में एक ऑब्जेक्ट का काम करता है, मतलब ये पहले से डिफाइन नहीं है, आप यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं सेल्फ को, ठीक है। और आप यहाँ पे प्रिंट कर देंगे self dash underscore underscore name, self dot underscore underscore name. तो देखिए अब मैं इसका ऑब्जेक्ट बनाता हूं और ऑब्जेक्ट बनाते ही, अब मैं इस वेरिएबल को कॉल नहीं कर रहा, मैं ऑब्जेक्ट बनाते ही क्या होगा, आपका कंस्ट्रक्टर कॉल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए नोटिस करिए, एक वेरिएबल है नेम नाम का, प्राइवेट वेरिएबल है, आपने कंस्ट्रक्टर बनाया, उस कंस्ट्रक्टर के अंदर नेम नाम के वेरिएबल को क्या किया, प्रिंट कर दिया। अब देखिए मैं यहाँ पे रन करता हूँ, आपके सामने आपका आउटपुट आ जाएगा, रवि आ गया। तो आपने उस वेरिएबल को अंदर आप यूज कर सकते हो क्लास के अंदर, मगर आप डायरेक्ट बाहर यूज नहीं कर सकते। तो Encapsulation का मतलब आपको चीजें हाइड करनी है, आप अंदर अंदर यूज करके उसको इंप्लीमेंट कर रहे हैं, मगर बाहर आप डायरेक्ट एक्सेस नहीं देना चाहते। इसी को हम Encapsulation का क्या कहते हैं, फॉर्मूला कहते हैं। देखिए अब अगर आपको प्राइवेट मेथड बनाना है, मतलब अगर प्राइवेट मेथड बनाना है और उसको आप डायरेक्ट बाहर कॉल नहीं करना चाहते, पहले तो प्राइवेट मेथड कैसे बनता है, फिर आप उसको डायरेक्ट बाहर कॉल नहीं कर सकते, फिर उसको आप कैसे कॉल करेंगे, उसको भी मैं क्या कर सकता हूँ, कंस्ट्रक्टर में कॉल कर सकता हूँ। देखिए प्राइवेट मेथड का मतलब क्या है, मैंने एक मेथड बना दिया डीईएफ अंडरस्कोर अंडरस्कोर, बस मेथड का नाम बता दीजिए आप क्या करता है। तो आपने बताया डिस्प्ले इन्फो नाम से आपने मेथड बनाया, डिस्प्ले इन्फो, और यहाँ पे भी सेल्फ होगा तो देना एक आर्गुमेंट देना मैंडेटरी है, कॉलन, और आपने यहाँ पे प्रिंट कर दिया welcome to W S cube, welcome to WsCube Tech, ये आपने यहाँ पे क्या कर दिया, प्रिंट कर दिया। तो ये भी एक प्राइवेट, देखिए अब ऑब्जेक्ट के थ्रू आप फंक्शन को कॉल कर सकते हैं, जब आप वेरिएबल को कॉल कर सकते हैं तो फंक्शन को भी कॉल कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिखा OBJ dot underscore underscore display info नाम का फंक्शन है, मैंने इसको कॉल किया। ये एक प्राइवेट फंक्शन है, प्राइवेट मेथड है या फंक्शन कह सकते हैं आप इसको, आप इसको डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ।
देखिए ये एक्सेस हो ही नहीं पाएगा। सेम वही एरर दे रहा है जो आपके क्या दे रहा था, वो उसमें वेरिएबल्स में दे रहा था, object has not attribute display info, मतलब इस ऑब्जेक्ट के लिए डिस्प्ले इन्फो नाम का कोई एट्रीब्यूट ही नहीं है। तो अगर आपको यूज करना है तो आप यूज करिए, कहां पे करिए, यहां पे कॉल कर लीजिए इसको। कॉल करने का तरीका क्या है, self dot underscore underscore display info. तो आप यहाँ पे किसी भी फंक्शन को कॉल कर सकते हैं, बस सेल्फ की हेल्प से आप अंदर ही अंदर आप इस प्राइवेट फंक्शन को अंदर कॉल कर सकते हैं, मगर बाहर कॉल नहीं कर सकते। तो आपको बस कुछ नहीं करना, ये मैं हटा देता हूँ यहाँ से, क्योंकि कंस्ट्रक्टर तो ऑटोमेटिक कॉल हो जाता है। पहले वो वेरिएबल को कॉल करेगा, फिर आपके सामने क्या आएगा, welcome to WsCube Tech लिखा हुआ आ जाएगा। देखिए रवि आया और क्या है, welcome to WsCube Tech आया। तो ये हमने समझा कि अगर आपका कोई प्राइवेट वेरिएबल है तो वो डायरेक्ट एक्सेस नहीं हो सकता, आपको उसको अंदर एक्सेस करना है तो उसको आप एक्सेस कर सकते हैं अंदर ही किसी भी फंक्शन के अंदर, और किसी मतलब आप कंस्ट्रक्टर के अंदर भी उसको क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो ये पूरा एनकैप्सुलेशन का लॉजिक है। मतलब एनकैप्सुलेशन का लॉजिक ये कहता है कि आप पूरे एक्सेस नहीं देना चाहते किसी को, आप उसको थोड़ा एक्सेस देना चाहते हैं, मतलब वो फंक्शन को तो कॉल कर ले पर उसके अंदर के एट्रीब्यूट्स को कॉल ना करे। तो यही आपका एनकैप्सुलेशन का क्या होता है, लॉजिक होता है। तो आज हमने देखा कि एनकैप्सुलेशन हम कैसे डिफाइन करेंगे, मतलब हम प्राइवेट मेथड कैसे बनाते हैं और उसको हम कॉल कैसे करते हैं, डायरेक्टली कॉल नहीं करते, अंदर ही अंदर फंक्शन में कैसे कॉल करते हैं।